झारखंड हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग में एडवोकेट एसोसिएशन की ओर से सर्वधर्म रीति के अनुसार पूजा और प्रार्थना की गई। सभी धर्म गुरुओं ने अपनी रीति परंपरा के अनुसार धार्मिक अनुष्ठान और मंत्रोच्चार से न्यायालय परिसर को शुद्ध किया। सर्वधर्म प्रार्थना सभा में सभी धर्म गुरुओं के साथ झारखंड उच्च न्यायालय के कई न्यायाधीश और अधिवक्ता सहित अन्य कर्मचारी भी उपस्थित रहे। नए भवन परिसर में धार्मिक अनुष्ठान के बारे में वकीलों ने बताया कि नए कार्यस्थल में जाने पर इस तरह का धार्मिक आयोजन होता रहा है। हालांकि कई वकीलों का कहना है कि नए परिसर में देखी गई कुछ असाधारण गतिविधियों के कारण इस तरह का धार्मिक आयोजन किया गया। इस धार्मिक अनुष्ठान में चीफ जस्टिस न्यायमूर्ति संजय कुमार मिश्रा समेत अन्य कई जज भी मौजूद रहे। बताते चलें कि हाई कोर्ट के नए परिसर के बगल में ही एक कब्रिस्तान भी है। एक अधिवक्ता ने बताया कि नए परिसर में कुछ असाधारण गतिविधियों के कारण इस तरह का धार्मिक आयोजन किया गया। उन्होंने बताया कि इस प्रकार की असाधारण गतिविधियों के बारे में यहां कर्मचारी या सिक्योरिटी गार्ड भी बताते रहे हैं। नाइट गार्ड ने भी इसे लेकर शिकायत की थी कि यहां कुछ कुछ होता रहता है, इसलिए सभी धर्म के धर्म गुरुओं ने शांति पाठ किया। बता दें कि झारखंड हाई कोर्ट की नई बिल्डिंग का औपचारिक उद्घाटन जून में हो चुका है। एक नई और स्वस्थ परंपरा के अनुसार हाई कोर्ट परिसर में पहली बार सर्वधर्म शांति पाठ कराया गया। सर्वधर्म पूजा के बाद प्रसाद और भंडारे का भी आयोजन किया गया। कहा जा रहा है कि सर्वधर्म प्रार्थना का आयोजन एक ही परिसर में एक साथ होना देश की एकता की भावना को अटूट रखने की मजबूत और सराहनीय पहल है। बहरहाल नए भवन एवं परिसर में सर्वधर्म प्रार्थना हो चुकी है। अब सभी उम्मीद कर रहे हैं यहां शांतिपूर्वक कामकाज चलेगा। इसके बाद अब यहां कोई भी असाधारण गतिविधि देखने को नहीं मिलेगी।
IDTV indradhanush.